जैसा कि गाईज आपना भी ये देखा ये एक नील गाय का जुन्ड़े जिसके पास छोटे-छोटे बच्चे हैं अभी यहां एक किसान आएगा इनको दोल आएगा ने तो इस खेत के चारों तरफ उंचे-उंची तारों की बाड हुई है अब जब यहां से दोडेंगे तो य सांबंभाश कर जाते लेकिन जित मोले बच्चे हैं ये किस तरहिए से उसके उपर से निकलेंगे या इसमिऊ दrukt जाएंगे यह देखो यह इसको देखकर सारे के सारे नील गायें से दोड़ना शूरू कर देते हैं पहले टक-टक ही लगाया के देखते हैं यह देखो यह वाला सीन बड़ी नहीं लगाया तो सारी निकल जाएंगी लेकिन छोटे बच्चों की का इस्तिति होगी यह आपको देखना इस वीडियो में अब सारे के सारे किसान की डरती वजे से यहां से खड़े होंगे आगे बढ करने के लिया है तब ही उसी समय में भी वहां था दोस्तों और कैमरा में सारा केर किया जो एक देखने लाइक चीज थे लेकिन मज़ेदार बात यह है इतनी उंचे वायरों को यह किस तरीके से क्रोश कर जाते हैं बड़े निलगाय और छोटे निलगाय कैसे उनमें से निकल कलेंगे है यह देखो बच्चे और भी आगे जाते है वैशे धां में यह दोरने में टो बड़े महाही रहे है लेकिन यह देखते हैं क्या उस बार बंढ ध्मार मंध को यह जंप लगा करोश करता हैं यह उसमें उलज जाते हैं यह देखने की बात है सबसे अच्छी बात यह है कि इस समय यहां domestic dogs नहीं है यह बच्चों को घायल करदेते हैं तो तो आगे बढ़ने दो इनको यह देखो यह आगे अब इसको कैसे cross करते हैं यह देखने वाली बात उसमें से आराम से तोड़ गे, आराम से निकल गे, कोई दिक्कत नहीं, और यह सारे के सारे जिदर दोड़ रहे हैं, उदर नेशना आईवे हैं, कहने इसना आईवे हैं, अपने पच्चों को लेकर निल गा जाएंगी, बिल्कुल नहीं दोस्तों, मैंने यह कई बार देखा, कही बार, उसके आसपास भी नहीं जाते हैं,